नमस्कार साथियों, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है Kosi Study यूट्यूब चैनल पर आने के लिए। दोस्तों, आप सभी का लगातार कमेंट आ रहा था कि सीटेट दिसंबर ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म भरने की योग्यता क्या-क्या है, कौन-कौन से अभ्यर्थी इस फॉर्म को भर सकते हैं। आज से ऑनलाइन आवेदन स्टार्ट भी हो चुका है। तो पेपर वन और पेपर टू के संबंध में डिटेल से चर्चा करेंगे, इसकी योग्यता क्या है। तो वीडियो में आगे बढ़े उससे पहले आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। और अगर आप हमारे नए साथी हैं, नए मेहमान हैं, तो वो जो रेड कलर का सब्सक्राइब बटन है उसे भी ज़रूर प्रेस कर लीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले आपको अपना कोई भी गूगल ब्राउज़र ओपन कर लेना है और सर्च करना है Kosi study dot com. आप देख लीजिए, आपको इसी तरीके से सर्च करना है Kosi study dot com. आपका पेज कुछ इस तरीके से ओपन हो जाएगा। आप नीचे स्क्रॉल करेंगे, Kosi Study लेटेस्ट अपडेट में आपको एक लिंक मिलेगा, CTET Online Exam 2021। आज से ऑनलाइन आवेदन स्टार्ट हो रही है। आप इस लिंक को ओपन कर लेंगे। यहाँ पर सभी प्रकार की जानकारी आसान शब्दों में दी गई है, आप चाहे तो इसे पढ़ सकते हैं। यहाँ पर पहले समझ लेते हैं पेपर वन और पेपर टू क्या होता है। दोस्तों, सीटेट परीक्षा यानी कि सेंट्रल टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट यानी कि केंद्रीय शिक्षक पात्रता परीक्षा साल में दो बार सीबीएसई बोर्ड द्वारा आयोजित करवाई जाती है। एक तो जुलाई के महीने में और दूसरा दिसंबर के महीने में। इसमें जो है दो पेपर का एग्जाम होता है, पहला पेपर वन और दूसरा पेपर टू। अगर आपको कक्षा एक से लेकर पाँच तक के स्कूल का शिक्षक बनना है तो आपको पेपर वन पास आउट होना पड़ेगा। अगर आपको सिक्स टू एट तक के स्कूल का टीचर बनना है तो आपको पेपर टू पात्रता परीक्षा पास आउट होना पड़ेगा। इसके बाद आप शिक्षक बनने योग्य हो जाएंगे। इसके बाद यहाँ पर एप्लीकेशन फ़ी के बारे में बताया गया है। अगर आप पेपर वन या पेपर टू कोई एक जनरल या ओबीसी कैटेगरी के स्टूडेंट हैं, ऑनलाइन आवेदन करना चाहते हैं तो आपको एक हज़ार रुपया लगेगा। अगर आप दोनों पेपर का एग्ज़ाम देना चाहते हैं तो आपको दो सौ रुपया एक्स्ट्रा यानी कि बारह सौ रुपया लगेगा। अगर आप एससी या एसटी या दिव्यांग कैंडिडेट हैं तो आपको किसी एक पेपर का एग्ज़ाम देना है तो पाँच सौ रुपया लगेगा। अगर दोनों पेपर का एग्ज़ाम देना है तो छः सौ रुपया ऑनलाइन आवेदन शुल्क के रूप में भुगतान करना होगा। इसके बाद जैसे ही आप नीचे आते हैं तो CTET एलिजिबिलिटी पेपर वन और पेपर टू के बारे में बताया गया है। अगर आपको कक्षा एक से पाँच तक के प्राइमरी स्कूल में शिक्षक बनना है तो उसके लिए क्या-क्या योग्यता है आसान शब्दों में दी गई है। आप चाहे तो यहाँ पर आकर पढ़ भी सकते हैं। आपको थोड़ा यहाँ पर ध्यान देना है। सीनियर सेकेंडरी या इसके समकक्ष कम से कम आपको 50% अंक होना चाहिए और दो वर्षीय डिप्लोमा इन एलिमेंट्री एजुकेशन यानी कि DElEd कोर्स में आप उत्तीर्ण किए हुए हैं या अंतिम वर्ष में अपीयरिंग है तो आप इस फॉर्म को भर सकते हैं।
दूसरा यहाँ पर देखिएगा, सीनियर सेकेंडरी या इसके समकक्ष कम से कम आपको 45 प्रतिशत अंक होना चाहिए और एनसीटीई 2002 के मानदंड के अनुसार अगर आप प्रारंभिक शिक्षा में दो वर्षीय डिप्लोमा कोर्स डीएड किए हुए हैं या इसके अंतिम वर्ष में अपीयरिंग है तो आप इस फॉर्म को भर सकते हैं। इसके बाद सीनियर सेकेंडरी या इसके समकक्ष कम से कम 50 प्रतिशत अंक के साथ आप चार वर्षीय bachelor of elementary education course यानी कि बीएलएड जो चार वर्ष का होता है, अगर आप ये कोर्स किए हुए हैं तो आप इस परीक्षा फॉर्म को भर सकते हैं। यहाँ पर देखेंगे अंतिम वर्ष में उत्तीर्ण है या फिर पूर्ण रूप से पास आउट है तो आप इस फॉर्म को भर सकते हैं। इसके बाद सीनियर सेकेंडरी या इसके समकक्ष कम से कम आपको 50 प्रतिशत नंबर चाहिए। इसके साथ अगर आप विशेष शिक्षा में दो वर्षीय डिप्लोमा कोर्स किए हुए हैं, इसके अंतिम वर्ष में है या अपीयरिंग है तो आप इस फॉर्म को भर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर देखेंगे स्नातक या स्नातक स्तरीय कोर्स में कम से कम आपको 50 प्रतिशत अंक होना चाहिए। उसके साथ में बीएड अगर आप किए हुए हैं तो आप इस फॉर्म को भर सकते हैं कक्षा एक से पाँच तक के लिए, यानी कि पेपर वन के लिए। यहाँ पर देखेंगे जिसने एनसीटीई से मान्यता प्राप्त संस्थानों से योग्यता हासिल की है या फिर बैचलर ऑफ एजुकेशन कोर्स हासिल की है, उसे प्राथमिक शिक्षक के रूप में नियुक्त होने के लिए विचार किया जाएगा। बशर्ते शिक्षक के रूप में नियुक्त व्यक्ति को अनिवार्य रूप से एनसीटीई से मान्यता प्राप्त प्रारंभिक शिक्षा में छः महीने का ब्रिज कोर्स भी करना होगा। कक्षा एक से पाँच तक में अगर आपको आना है, बीएड किए हुए हैं तो आपको छः महीने का ब्रिज कोर्स भी करना होगा। अब यहाँ पर नीचे आएंगे तो क्लास सिक्स टू एट तक के टीचर के लिए अगर आपको पेपर टू एग्जाम देना है तो क्या-क्या योग्यता है उसके बारे में यहाँ पर बताया गया है। यहाँ पर देखेंगे तो स्नातक डिग्री और प्रारंभिक शिक्षा में दो वर्षीय डिप्लोमा कोर्स चाहे किसी भी नाम से जाना जाता हो, उसके अंतिम वर्ष में उत्तीर्ण होना चाहिए या फिर पूर्ण रूप से उत्तीर्ण होना अनिवार्य है। यानी कि बहुत सारे अभ्यर्थी ऐसे हैं जो सेकेंड वर्ष में एग्जाम दे दिए हैं लेकिन रिजल्ट आने के बाद उसके पास डॉक्यूमेंट्स अभी नहीं आया है, तो ऐसे में अंतिम वर्ष में उत्तीर्ण है या फिर पूर्ण रूप से उत्तीर्ण है तो आप इस फॉर्म को भर सकते हैं। जैसे कि होता है बीए बीएससी के साथ साथ बहुत सारे अभ्यर्थी DElEd का कोर्स किए हुए हैं, तो DElEd का जो कोर्स किए हुए हैं तो आप पेपर वन और पेपर टू दोनों के लिए एलिजिबल हो जाते हैं। जो स्टूडेंट इंटर के बाद DElEd किए हुए हैं या डीएड किए हुए हैं या स्पेशल DElEd किए हुए हैं तो आप जो है केवल और केवल पेपर वन के लिए एलिजिबल होते हैं। लेकिन ग्रेजुएशन के साथ बीएड किए हुए हैं या फिर DElEd किए हुए हैं तो आप पेपर वन और पेपर टू दोनों के लिए एलिजिबल हो जाते हैं। इसके बाद यहाँ पर आगे है स्नातक स्तरीय कोई भी कोर्स किए हुए हैं, 50 प्रतिशत अंक के साथ उत्तीर्ण है। उसके साथ साथ अगर आप जो है शिक्षा में एक वर्ष का स्नातक यानी कि बीएड में उत्तीर्ण है या फिर अपीयरिंग है तो आप इस फॉर्म को भर सकते हैं। जो है यहाँ पर देखेंगे बहुत सारे अभ्यर्थी अलग-अलग स्टेट से जो है वो एक वर्ष वाला जो है बीएड कोर्स करते हैं, तो अगर आप वो कोर्स किए हुए हैं तो आप इस फॉर्म को भर सकते हैं।
स्नातक कोर्सों में 45 प्रतिशत अंकों के साथ अगर आप एनसीटीई मानदंडों के अनुसार एक वर्षीय एक वर्षीय बैचलर इन एजुकेशन यानी कि बीएड में उत्तीर्ण है तो आप इस फॉर्म को भर सकते हैं। अपीयरिंग है तो भी आप इस फॉर्म को भर सकते हैं। इसके बाद आगे देखेंगे तो सीनियर सेकेंडरी या इसके समकक्ष अगर आप 50 प्रतिशत अंक के साथ उत्तीर्ण हैं, इसके साथ साथ अगर आप चार वर्षीय बीएलएड कोर्स किए हुए, यानी कि यहाँ पर देखेंगे चार वर्षीय बैचलर इन एलिमेंट्री एजुकेशन, जैसे DElEd होता है वैसे चार वर्षीय बीएलएड होता है जो बैचलर लेवल होता है। इसके अंतिम वर्ष में आप पास आउट हैं या फिर अपीयरिंग भी हैं तो आप इस फॉर्म को भर सकते हैं। इसके बाद आगे देखेंगे तो सीनियर सेकेंडरी या इसके समकक्ष 50 प्रतिशत अंक के साथ चार वर्षीय इंटीग्रेटेड कोर्स किए हुए हैं जो स्नातक स्तरीय होता है, जैसे कि बीए बीएससी के साथ साथ बीएड होता है जो चार वर्ष का कोर्स होता है। इसके अंतिम वर्ष में उत्तीर्ण है या फिर कहे तो पूर्ण रूप से उत्तीर्ण है तो आप इस फॉर्म को भर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर देखेंगे स्नातक कोर्स में कम से कम 50 प्रतिशत अंक के साथ अगर आप एक वर्ष का स्पेशल बीएड कोर्स किए हुए हैं या फिर अपीयरिंग है इसमें तो भी आप इस फॉर्म को भर सकते हैं। यहाँ पर स्पेशल DElEd भी होता है, स्पेशल बीएड भी होता है। आप सभी यहाँ पर देखेंगे स्पेशल शिक्षा यानी कि दो वर्षीय diploma in elementary education course में स्पेशल कोर्स होता है। अगर आप वो कोर्स किए हुए हैं इंटर के साथ भी तो आप इस फॉर्म को भर सकते हैं। ग्रेजुएशन के साथ किए हुए हैं तब आप जो है पेपर टू के लिए भी एलिजिबल हो जाते हैं। तो मैं आपको फिर से एक बार शॉर्ट में बता दूं, अगर आप इंटर के साथ इंटर के साथ अगर आप DElEd किए हुए हैं तो आप पेपर वन के लिए एलिजिबल हैं, यानी कि कक्षा एक से लेकर के पाँच तक के स्कूल में आप टीचर बन सकेंगे। अगर आप बीए बीएससी के साथ साथ डीएड किए हुए हैं या DElEd किए हुए हैं तब जो है पेपर वन और पेपर टू यानी कि कक्षा एक से पाँच और उसके बाद कक्षा एक से लेकर एट तक के स्कूल में शिक्षक बनने योग्य आप हो जाते हैं। अगर आप इस डीएड के जगह आप बीएड के बीएड किए हुए हैं तो भी आप पेपर वन और पेपर टू के लिए एलिजिबल हो जाते हैं। आपको पता है पेपर वन जब आप एग्ज़ाम देते हैं तो कक्षा एक से लेकर के पाँच तक के स्कूल में शिक्षक बनने योग्य आप हो जाते हैं और पेपर टू जब देते हैं तो कक्षा छः से लेकर आठ तक के स्कूल में शिक्षक बनने योग्य आप हो जाते हैं। तो ये था पूरा योग्यता। आप इस लिंक को ओपन कीजिए, हम डिस्क्रिप्शन में भी दे देंगे और ख़ुद से भी कोशिश कीजिए एक बार डिटेल में पढ़ ले ताकि समझने में और भी आसानी हो जाए। इसके बाद ऑनलाइन आवेदन से संबंधित लिंक दिया गया है। अगर आप ऑनलाइन आवेदन करना चाहते हैं तो ऑनलाइन आवेदन आज से स्टार्ट है, 19 अक्टूबर 2021 तक आप सभी ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। इसके बाद अगर आप हमारे WhatsApp group या Telegram Group को ज्वाइन करना चाहते हैं तो निश्चित रूप से ज्वाइन कर लीजिए। इसके बाद जैसे ही ऑनलाइन अप्लाई लिंक पर क्लिक करते हैं आपका पेज कुछ इस तरीके से ओपन हो जाएगा। यहाँ पर चार स्टेप में आपका जो एप्लीकेशन फॉर्म फिलअप होगा।
आप खुद से करना चाहते हैं तो खुद से भी कर सकते हैं, या आप कैफ़े जा कर के आवेदन करना चाहते हैं तो और भी अच्छी बात है। और इस बार ऑनलाइन एग्ज़ाम होगा, यानी कि इस बार जो है सीटेट की परीक्षा कंप्यूटर बेस्ड होगा, ऑनलाइन होगा। तो इसलिए आप सभी को थोड़ा तैयारी के लिए पहले से जो है प्रैक्टिस करना होगा। प्रैक्टिस के लिए जो है सभी डिस्ट्रिक्ट वाइज फ्री टेस्ट जो है सीबीएसई बोर्ड द्वारा आयोजित करवाई जाएगी, जिसके संबंध में हम आगे वीडियो लाएंगे। तो हमारे साथ जुड़े रहिए, वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। नए साथी हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं फिर से एक नए वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।